नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि यूफोर्मिन 500 SR टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, यूफोर्मिन SR टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और यूफोर्मिन SR टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि यूफोर्मिन SR टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Uformin SR एक ब्रैंड नेम है Uformin SR टैबलेट के अंदर salt composition metformin 500 mg होता है Uformin SR टैबलेट का उप्योग टाइप टु डाइबिटीज में ब्लड शुगर लेविल को नियंत्रन में करने के लिए किया जाता है Uformin SR टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है Uformin SR टैबलेट शरीर के पैंक्रियाज में इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ावा देती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वजह से किड्नी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में हैं, तो वह व्यक्ति परी डाइबिटिक स्टेज पर है. परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है. शुगर लेवल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में यूफोर्मिन एसार टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में यूफोर्मिन एसार टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, पेट में बेचेनी होना, चक्कर आना, मुझ के स्वाद में बदलाव होना, दस्त होना, पेट में दर्ध होना और भूप कम लगना आदी साइड इफेक्स यूफोर्मिन एसार टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं. इसके अलावा लंबे समय तक यूफोर्मिन एसार टैबलेट का सेवन करने की वज़ह से शरीर में विटामिन B12 की कमी हो सकती हैं. वैसे यूफोर्मिन एसार टैबलेट की वज़ह से ब्लड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम नहीं होता है. लेकिन यदि आपके डॉक्तर ने यूफोर्मिन एसार टैबलेट के साथ दूसरी शुगर कम करने की दवा दी है. तो ब्लड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है. ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आखों से धुंदला दिखाई दे अगर किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 70 मिलिग्राम पर देसिलिटर से कम है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल कम है. ब्लड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम होने पर शुगर लेविल को ठीक करने के लिए शहद चीनी, ग्लुकोस टै टैबलेट को खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना रेक्मेंडेड होता है। यदि किसी व्यक्ति को यूफोर्मिन एसार टैबलेट को लेने के बाद उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या पेट में बेचैनी की समस्या होती है। तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर यूफोर्मिन एसार टैबलेट को खाना खाने से तुरंट पहले भी लेने की सला दे सकता है। यूफोर्मिन एसार टैबलेट एक सस्टेन रिलीस टैबलेट है, जो शरीर में धीरे धीरे घुलती है। और सस्टेन रिलीस दवाओं का असर लंबे समय तक रहता है। 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर यूफोर्मिन एसार टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं। यूफोर्मिन एसार टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और ब्लड शुगर के लेविल के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी ह अब हम डिसकस करेंगे कि यूफोर्मिन एसार टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको यूफोर्मिन एसार टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। चिंता यूफोर्मिन एसार टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। और आपको यूफोर्मिन एसार टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेडियूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। अगर आपको यूफोर्मिन एसार टैबलेट का तो ये लक्षन शरीर में ब्लड शुगर लेवल ज्यादा होने के हो सकते हैं। अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि ऐसी स्थिती में आपका डॉक्टर दवा की डोज को बढ़ा सकता है या दवा को बदल भी सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर, बुखार होने पर, कोई चोट लगने पर और सर्जरी के बाद यूफोर्मिन एसार टैबलेट से शुगर को नियंतरन करना मुश्किल हो सकता है। अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्टर आपके ट्रीटमेंट में बदलाव कर सकता है। किसी सर्जरी से 48 घंटे पहले डॉक्टर यूफोर्मिन एसार टैबलेट को रोकने की सला दे सकता है। और सर्जरी होने के 48 घंटे बाद तक आपका डॉक्टर यूफोर्मिन ए एसार टैबलेट की जगह पर इंसुलिन के इंजेक्शन को लगाने की सला दे सकता है। इसलिए यदि आप यूफोर्मिन एसार टैबलेट का सेवन करते हैं और आपकी किसी प्रकार की सरजरी होनी हैं तो आपको इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। वैसे यूफोर्मिन एसार टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं में ब्लड शुगर लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही स अपसे सुरक्षित माना गया है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका यूफोर्मिन एसारे टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं